पठान मुवी का मैक्सिमम सीन दुबई में सूट हुआ है ये लोकेशन दुबई के बुर्जिक खलीफा के समीप का है यूए के फेमस टॉक्सों के पॉपलर होश्ट पठान मुवी के सेट पर नजर आए है उनका नाम आनस बुकस है पठान मुवी में एक बार फिर साहरुख खान को लंबे बालो में दोस्तों हम लोग देख पाएंगे और उनका यह लूक हूँ बहू डाउन सीरीज से मिलता है दुबई के मैदान रेस कूर्स का या प्यारा सा लोकेशन है यहां सारुख खान एर्थ गुरूल गाजी की तरह घोड़े पर इस्टंट करते नजर आ रहे है पठान मुवी का या एक्शन सीक्वेंस चल्दी ट्रक पर सूट हुआ है यहां न तो उन्होंने कोई सपोर्टिंग वायर लगा रखा है और ना ही क्रेन के सारे उन्हें सपोर्ट मिला है लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि यह एक्शन सीक्वेंस खुद साहरुक खान ने नहीं किया है बल्कि उनके डवल बॉड़ी द्वारा यह सीन पर फॉर्म किया जा रहा है फिल्म के अगले सुटिंग में साहरुक खान एक हमर गाड़ी के छट पर सूट करते नजर आ रहे है यहाँ एक्शन सीक्वेंस उन्होंने खुद से किया है यहाँ किसी भी परकार का डवल बॉड़ी नहीं है और यह बिल्कुल रियल इस्टन्ट है यूँ तो चलती गाड़ी पर इस तरह के एक्शन सीक्वेंस परफॉर्म करना खतरनाक है क्योंकि आप देख सकते हो कि जिस गाड़ी के उपर साहरुक खान फाइटिंग कर रहे है उसकी स्पीड कितनी है और उन्होंने किसी भी परकार का सपोर्टिंग वायर भी नहीं लग साहरुक खान को दुबई में सुटिंग करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लेम नहीं हुई है उन्हें आसानी से पर्मिसन वहां मिल गया था यहां तक कि उनकी सुटिंग के लिए रोड भी ब्लॉक कराए गए थे दुबई का कार चेजिंग एक्शन सीक्वेंस पठान मुव की फिल्मों में दिखाई देता है इस एक्शन सीक्वेंस को कई लोगों द्वारा सुटे किया जा रहा है और यह काफी तीनों तक चला है जिसमें कुछ सीन दिन के हैं तो कहीं रात के सिंग भी इस सुटिंग में आपको देखने को मिल रहे है सबसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट तो यह है कि इतनी बड़ी सुटिंग में वी एफेक्स वर्क बिल्कुल भी नहीं दिखा है क्योंकि दुबई की सुटिंग बिल्कुल रियल है और पबलिक प्लेस में सुटिंग हो रही है इसी एक्शन सिक्वेंस में हेलिकॉप्टर भी दिखाई दे रहे हैं वैसे कहने की बात नहीं है क्योंकि सिधार्थ आनंद अपनी फिल्मों में रियलिस्टिक टच देने के लिए जाने जाते हैं उनकी वार मुवी भी रियल लोकेशन पर ही सूट करी गई थी बहुत कम वी एफेक्स उनकी फिल्मों में देखने को मिलता ह यदि आपने वार मुवी का बिहाइंड दे सीन वीडियो नहीं देखा है तो उसे हमारे चैनल से चेक आउट आप कर सकते हो साहरुख खान का स्टार्डम तो देखिए पिछले पांस सालों में एक वी फिल्म नहीं चली इसके बावजुद उन्होंने पठान के लिए हंड्रेड करोर रुपए लिये हैं उमेर संदू ने ट्वीट करते हुए साहरुख खान की फीस के बारे में लोगों को बताया था उन्होंने कहा कि ऑफिसियली साहरुख खान बॉलिवूड के हाईएस बैड एक्टर बन चुके हैं पठान के साथ ही एटली कुमार के निर्देशन में अलु अर्जुन की एक और मुवी आ रही है जो पुस्पा पार्ट टू के बाद आएगी जिसके लिए अलु अर्जुन ने भी हंडेड करोड रुपए लिये हैं दैट्स अनेजिंग दैट्स मीन अलु अर्जुन और कींग खान का रुथबा एक जैसा है बाइद वे क्या आप मानते हो इस बात को कमेंट में आप जरूर बताना पठान मुवी में साहरुक कान एक अंडरकवर एजिंट का किरदार निभा रहे हैं उनके मिसन के दोरान एक अफ्रिकन मार्केट भी दिखाया गया है जिसमें हत्यारों की खरिद विक्री होती है दरसल यह सेट मुंबई के फिल्म सीटी में ही तयार किया गया है एंड मुवी का 30% हिसा अफगानिस्तान के पहाडियों और वादियों में सूट करना था लेकिन युद्ध की स्थिती की वज़ा से रियल लोकेशन जाना असंभव हो गया था इसलिए फिल्मेकर सिधार्थ आनंद फिल्म सीटी मुंबई में ही अफगानिस्तान का सीट तयार किया है जहां कुछ सौर्ट वी एफेक्स स्टूडियों के भी है जैसा कि सिधार्थ आनंद ने रितिक रोसन की फिल्म वार को भी निर्देशन किया था जो बॉलिवुड की हाइस्ट ओपनिंग फिल्म है और यरितिक रोसन के लाइफ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मुवी भी है अब सिधार्थ आनंद जी का दूसरा धमा का हमें पठान में देखने को मिलेगा यस राज फिल्म के बैनर तले पठान मुवी बन रही है जबकि टैगर जिंदा है, एक था टैगर और टैगर थरी फ्रेंचाईजी भी यस राज फिल्म्स की ही है पठान मुवी को लेकर सलमान खान ने ओफिस्यली एनॉन्समेंट कर दिया था वह इस फिल्म का हिस्सा होंगे उनका रोल मुवी में एक special appearance की तरह नहीं है बलकि एक बड़ी time duration में उन्हें हम देख पाएंगे पूरे 20 मिनट के सीन में सल्मान खान हेलिकॉप्टर से पठान मुवी में एंट्री लेंगे और वो सारुक खान को रसियन माफिया से बचा कर लाएंगे एक्शुली टाइगर फ्रेंचाइजी में सल्मान एक raw agent है वहीं पठान में सारुक raw agent ही होंगे इस मुवी के जड़िये एसराज फिल्मस मार्वल सिनेमेटिक यूनिवर्स की तरह अपना खुद का एक स्पाई यूनिवर्स बना रहा है जिसमें फिल्हाल तो पठान के साथ टाइगर को जोड़ा जा रहा है और सल्मान खान की टाइगर थिरी में सारुक खान भी नजर आएंगे आने वाले समय में ऐसा भी हो सकता है कि वार मुवी के कैरेक्टर्स भी पठान की अगली सिरीज में देखने को मिल जाए क्योंकि रितिक रोसन की वार को भी यसराज फिल्म्स ने ही बनाया है